गुड मॉर्निंग चिल्ड्रन अपठित गद्यांश देखिए एक। विद्यार्थी काल की तुलना, काल कहते हैं समय को, विद्यार्थी जीवन का जो समय होता है, उसकी तुलना कच्ची मिट्टी के लौंदे से की जा सकती है। लौंदे कहते हैं मिट्टी के ढेले को, जो मिट्टी इकट्ठा करके जो एक ढेला बना दिया जाता है, उसे कहते हैं। तो कच्ची मिट्टी को तोड़ मरोड़ कर उससे कुछ भी बनाया जा सकता है। यह बनाने वाले पर निर्भर करता है कि वह कुछ वह कुछ कुरूप बनाता है या रूपवान बनाता है। मतलब वह उसे बदसूरत बनाता है या खूबसूरत बनाता है। तो ठीक उसी प्रकार अपने मन मस्तिष्क को मोड़कर विद्यार्थी भी अपने आप को जैसा चाहे बना ले। मूलतः वास्तव में विद्यार्थी जीवन में जोश तो बहुत रहता है, लेकिन होश कम रहता है। तो जोश के वश, वशीभूत होकर, जोश के वश में आकर, उसके बस में आकर जब बहुत जोश रहता है विद्यार्थी में तो वो कई बार अपने घर परिवार, समाज और देश के लिए मुसीबतें खड़ी कर देता है। अतः विद्यार्थी का परम कर्तव्य हो जाता है कि वह व्यर्थ के विषयों, फालतू बातों की ओर ध्यान न देकर अपने परम लक्ष्य परम लक्ष्य क्या है विद्यार्थी का? अध्ययन करना, शिक्षा ग्रहण करना और शिक्षा पर सारा ध्यान केंद्रित रखे। अपने जितना भी ध्यान है उसका वो फोकस करे किस पे? अपनी पढ़ाई पर। तो विद्या अध्ययन के बल पर स्वयं को अच्छा व सुयोग्य बनने का प्रयत्न करे विद्यार्थी, ये विद्यार्थी का परम कर्तव्य हो जाता है। तो आपको इसके प्रश्न जो हैं वो ये मिलेंगे। उपर्युक्त गद्यांश का शीर्षक लिखिए। जब आप टाइटल लिखते हैं तो सबसे ज़्यादा बात जिसके बारे में होती है वो उसका टाइटल होता है, शीर्षक होता है। ठीक है, विद्यार्थी जीवन की बात हो रही है इसमें, तो विद्यार्थी जीवन इसका शीर्षक दे सकते हैं आप। फिर है सुयोग्य में से उपसर्ग और मूल शब्द और केंद्रित में से एक प्रत्यय और मूल शब्द अलग अलग करके लिखिए। तो सुयोग्य में से सु हो गया आपका उपसर्ग और योग्य हो गया मूल शब्द, और ऐसे केंद्रित है, केंद्रित में से केंद्र हो गया मूल शब्द और प्रत्यय हो गया इत। उपसर्ग पहले लगते हैं, प्रत्यय बाद में लगते हैं, नाइन्थ में सीखा हुआ है आपने। तो सुयोग्य में से सु हो गया आपका उपसर्ग और योग्य हो गया मूल शब्द, और केंद्रित में से केंद्र हो गया मूल शब्द और इत हो गया प्रत्यय।
ठीक है? फिर तीसरा है आपका, विद्यार्थी जीवन की तुलना किससे की गई है और क्यों? विद्यार्थी जीवन की तुलना कच्ची मिट्टी के लौंदे से की गई है या कच्ची मिट्टी के ढेले से की गई है। जिस प्रकार कुम्हार के द्वारा, कुम्हार कौन होता है? जो मिट्टी के बर्तन बनाता है। तो जिस प्रकार कुम्हार के द्वारा कच्ची मिट्टी से किसी भी आकार प्रकार की वस्तुएँ बनाई जाती हैं, किसी भी मिट्टी से किसी भी कोई भी आकार दे के वो चीज़ें बना सकता है, उसी प्रकार विद्यार्थी स्वयं को जैसा चाहे वैसा बना सकता है, अगर विद्यार्थी चाहे तो। फिर है, विद्यार्थी किन के लिए मुसीबत खड़ी कर देता है? तो विद्यार्थी अवांछित कार्य करके, जो कार्य उसके लिए ठीक नहीं है मतलब, ठीक है, विद्यार्थी अवांछित कार्य करके समाज, अपने परि, घर परिवार, समाज और देश के लिए मुसीबतें खड़ी कर देता है। ऐसे भी कर सकते हैं, या आप ऐसे भी कर सकते हो कि विद्यार्थी अवांछित वर्ड यूज़ करिए, अच्छा शब्द है, है ना, ऐसे कार्य जो नहीं करने लायक हैं लेकिन विद्यार्थी कर देता है, तो विद्यार्थी अवांछित कार्य करके अपने घर परिवार, समाज और देश के लिए मुसीबतें खड़ी कर देता है। फिर विद्यार्थी को इस काल का लाभ किस तरह उठाना चाहिए? फालतू बातों पर ध्यान न देकर, फालतू या व्यर्थ के विषयों पर ध्यान न देकर, फालतू बातों की ओर ध्यान न देकर और अपने लक्ष्य अध्ययन, शिक्षा मतलब अपने परम लक्ष्य अध्ययन या शिक्षा और शिक्षा पर सारा ध्यान केंद्रित समर्पित होकर, शिक्षा के प्रति समर्पित होकर, ऐसे भी कर सकते हो। फिर बता दूं, फालतू बातों पर ध्यान न देकर अपने परम लक्ष्य अध्ययन और शिक्षा के प्रति समर्पित होकर अच्छा एवं सुयोग्य नागरिक बनकर विद्यार्थी को इस काल का लाभ उठाना चाहिए। एक बार और सुन लीजिए लास्ट वाला। विद्यार्थी फालतू बातों पर ध्यान न देकर अपने परम लक्ष्य अध्ययन और शिक्षा के प्रति समर्पित होकर अच्छा एवं सुयोग्य नागरिक बनकर विद्यार्थी को इस काल का लाभ उठाना चाहिए। ऐसे मैंने बता दिया आपको, इसको ध्यान से करिएगा।